सिकंद्रा में भाच्पा जिला अध्यक्ष रतन तीवाडी ने एक कारिक्रम में जाती समय सिकंद्रा भाच्पा कारले पर पत्रकारों से प्रेस्वारता की उन्होंने मीडिया के माध्यम से गैलोत सरकार पर जम कर निशाना साथते हुए करॉली में पुजारी पर पैट्रोल छिड़क कर बेहरेमी तरीके से जलाने के मामले में राजस्तान के मुख्यमंत्री आशोक गैलोत सरकार द्वारा चुप्पी साधनी को शर्मनाग बताया उन्होंने कहा कि राजस्तान में पुलिस का प्रभाव बिलकुल खत्म हो गया है एक गरीब भ्रामन के निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई और अभी तक पूरे आरोपियों के गिरफ्तारी भी नहीं की गई है भारती जंता पार्टी इस मुद्दे को उपर तक उठाईगी आ पुलिस का इकबाल बिलकुल खत्म हो राजस्तार का मुक्योंत्री ग्रहमंत्री भी है इसके बावजूर लगातार कानूम यहस्ता की स्थिती बिगड़ती जानी है रोज बनातकार जो हो रहे थे उसकर तो हमक्यापन दे ही रहे थे लेकिन अभी दो दिन पहले यह जो सब्सक्राइब कुछ नहीं बोली कि यह शर्मनाग है और भारत्य जंता फार्टी इस मुद्य को उपर तक उठाएगी और आवशक्ता बढ़ी तो आंदोरन करेगी तो यह करीम व्यक्ति जिसके पास जो खाने का सामान नहीं हो उस व्यक्ति को कोई जिन्दा चला जाए और उसके उपर सरकार कोई करवा ही नहीं है